हेलो बच्चों, मैं आशीष गुलिया, आपका केमिस्ट्री टीचर। आज मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ chemical kinetics के नेक्स्ट लेक्चर के अंदर factor which are rate, rate of reaction depend, यानी कि किन किन रेट ऑफ रिएक्शंस पे या, अ, कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जिन पे हमारा रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करता है, यानी कि बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, उसके नेचर में भी इफेक्ट आना स्टार्ट हो जाएगा। वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। हमारे पास फर्स्ट पॉइंट आता है यहाँ पे नेचर ऑफ रिएक्टेंट, कि रिएक्टेंट का नेचर यहाँ पे कैसा होना चाहिए, क्योंकि रिएक्टेंट का नेचर बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। वो अभी हमें पता चलेगा जब हम थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन लेंगे, क्योंकि केमिकल काइनेटिक्स के अंदर हमने एक चीज़ और पढ़ी थी कि ज़्यादा फास्ट रिएक्शंस और ज़्यादा स्लो रिएक्शंस जो होंगी, अ, ज़्यादा स्लो रिएक्शन को हम केमिकल काइनेटिक्स के अंदर मेजर जरूर कर सकते हैं, बट वो हमारे किसी यूजफुल नहीं है, हमारे किसी यूज वो नहीं आने वाली है। बट यदि इसी के अंदर हम, अ, चीज़ों को कंटिन्यू करते हैं तो ज़्यादा स्लो रिएक्शंस होती हैं, वो रिएक्शंस को हम केमिकल काइनेटिक्स के अंदर मेजर कर सकते हैं। बस सबसे बड़ी बात है कि उन रिएक्शंस को, अ, मेजर करने का या उन रिएक्शंस को फॉलो अप करने का दैट ऐसा कोई फ़ायदा नहीं है। सो, अब फिर जो भाई फास्ट रिएक्शन हम यहाँ पे कर नहीं सकते, स्लो रिएक्शन करना है कोई बेनिफिट नहीं है, तो कौन सी रिएक्शंस हम यहाँ पे यूज करते हैं, तो हमारे पास जो निकल के आती हैं तो वहाँ पे हम जो एवरेज रिएक्शंस होते हैं उन एवरेज रिएक्शंस को हम क्या करते हैं यहाँ पे यूटिलाइज करना, मतलब ज़्यादा प्रेफर करते हैं, और उन्हीं के बेस पे हम क्या करते हैं मेजर्स करते हैं उन फैक्टर्स को। तो हमारे पास सबसे पहला फैक्टर आता है नेचर ऑफ रिएक्टेंट, कि रिएक्टेंट का नेचर कैसा होना चाहिए। फॉर एग्जांपल जैसे हमने पहले रिएक्शन की थी, हम वही रिएक्शंस दोबारा करेंगे सबसे पहले, क्योंकि अब ये बात किसकी कर रहा है, ये रिएक्टेंट की कंडीशंस की बात कर रहा है। तो when sodium chloride NaCl react with silver nitrate AgNO thrice, जब रिएक्ट करेगा तो क्या बनाएगा ये भाई, सोडियम नाइट्रेट, ठीक है, N, N silver chloride and sodium यहाँ पे सोडियम और क्लोरीन के बीच में यानी कि जो ये अरेंजमेंट है ये कटायन फॉर्म के अंदर होगा, क्लोरीन यहाँ पे एनायन फॉर्म के अंदर होगा, एजी ये आपके पास कटायन फॉर्म में, नाइट्रेट यहाँ पे एनायन के फॉर्म में क्या होगा, प्रेजेंट होगा। जब ऐसा हमें किसी भी रिएक्शंस के अंदर जब हमें देखने को मिलता है, अब देखो भाई यहाँ पे जो समझने वाली बात है ना बेटा, किसी भी क्वेश्चंस को, किसी भी स्टेटमेंट को रटना नहीं है, समझना है। यदि स्टेटमेंट समझने से कोई सॉल्यूशन निकलता है तो जो डेफिनेशंस हैं मैं आपको डायरेक्टली ऐसे कैसे बोल सकता हूं और आप आराम से नोट्स बना लेंगे, दैट कोई सॉल्यूशन उससे नहीं निकलेगा। तो जो फोकस करेंगे हम अपने कंटेंट पे और कंटेंट के बेस पे हम चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे जो सॉल्यूशन है वो आयनिक है, यानी कि ये जो रिएक्टेंट है इसके अंदर क्या है भाई, आयनिक, आयनिक कंपाउंड। अब जो ये आपके पास जो आयनिक कंपाउंड है, ठीक है, तो आयनिक कंपाउंड के अंदर बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं होता, ओनली क्या होते हैं, ion exchange, ionic compound, only ion exchange, only ions exchange, no bond formation, no bond formations, ठीक है। इस वजह से जो ये, ये इस तरीके के रिएक्टेंट होंगे उनका रिएक्शंस वेरी फास्ट होगा। So ionic compound reaction will be very fast, very fast होगा, ठीक है। अप्रोक्स जो रहेगा यहाँ पे जो हमारा रिएक्शंस होगी वो अप्रोक्सली जो, अ, हमारे पास होगी वो माइक्रो सेकंड के अंदर क्या हो जाएगी, complete. This reaction will be complete in micro second, approx ten is power six second के अंदर आपकी रिएक्शन क्या हो जाएगी, कंप्लीट। सो इसका जो रेट ऑफ, अ, रिएक्शंस है वो क्या कहलाएगा, सो ठीक है, तो इसका जो rate R O R Rate of reaction is very fast. यहाँ पे जो हमें rate of R O R देखने का मिलेगा कैसा, आयनिक कंपाउंड, यानी कि यहाँ से हमें जो पता चला वो एक सबसे अच्छी स्टेबल बात पता चल गई, क्या, यदि तुम्हारे पास आयनिक कंपाउंड हैं और उन आयनिक कंपाउंड की आप रिएक्शन कराते हो तो रिएक्शंस के अंदर आयनिक बॉन्ड फॉर्मेशन होगी और आयनिक बॉन्ड फॉर्मेशन आपको क्या करेगी, आपके आयन को इतना फास्टली एक्सचेंज करेगी ताकि आप उसको मेजर्स नहीं कर पाएंगे, और यदि आप मेजर नहीं कर पाएंगे और मेजर ना करने से वो रिएक्शंस काफ़ी फास्ट होगी और इसलिए इसका आर ओ आर है वो वेरी फास्ट होगा, बहुत ही तेज होगा, ठीक है। तो इस तरीके की रिएक्शंस को हम मेजर नहीं कर सकते, तो रिएक्टेंट यहाँ पे ये रोल प्ले करता है और ये हमारी केमिकल काइनेटिक्स के अकॉर्डिंग स्टेबल नहीं है। तो सभी बच्चे यहाँ से नोट करेंगे। फिर आते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी आती है हमारे पास वो आते हैं कोवलेंट रिएक्शंस। अब हमने डिस्कस किया आयनिक रिएक्शन के बारे में, अब हम डिस्कस कर रहे हैं कोवलेंट के बारे में। तो कोवलेंट में क्या होगा, जब फॉर एग्जांपल एन यानी कि नाइट्रोजन जब रिएक्शन कर रहा है किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ, दोनों गैसेज हैं, अभी हम डायटोमिक फॉर्म में ले रहे हैं, तो ये मिलके बना रहे हैं एन एच थ्री, इन्होंने एन एच थ्री बनाया है यहाँ पे। तो हमारे पास से कितना करना पड़ेगा हमें थ्री, ये मेरे पास कितना हो जाएगा टू। तो जो रेट ऑफ रिएक्शन की नाइट्रोजन के अंदर हमने देखा कि नाइट्रोजन नाइट्रोजन में ट्रिपल बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, यहाँ पे हाइड्रोजन हाइड्रोजन में क्या होगा, बॉन्ड फॉर्मेशन होगा। तब हमारे पास यहाँ पे क्या बना होगा, नाइट्रोजन एन एच थ्री ने मिलके यहाँ पे अमोनिया बना दिया भाई यहाँ पे, ठीक है। तो ये बॉन्ड फॉर्मेशन और ये यहाँ पे क्या हुआ है, बॉन्ड फॉर्मेशन। अब इनके बीच में क्या होगा, बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं भाई, रिएक्टेंट की बात कर रहा हूं, रिएक्टेंट में बॉन्ड डिसोसिएट हुए हैं क्योंकि डाई मॉलिक्यूल से किसमें आए हैं, मोनो एटॉमिक के अंदर, ठीक है। यहां पे बॉन्ड डिसोसिएट होंगे, ठीक है, और यहां पे फिर अमोनिया का क्या हुआ है, यहां पे बॉन्ड फॉर्मेशन, ठीक है। तो यहां पे जो टाइम ड्यूरेशन रहेगा वो आयन एक्सचेंज के कंपेयर में ज्यादा लगेगा, क्योंकि आयन एक्सचेंज माइक्रोसेकंड के अंदर हो रही थी और यहाँ पे बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा था, तो इसका टाइम जो ड्यूरेशन रहेगा वो ज्यादा रहेगा। तो इसलिए इसका जो, अ, हम नोट कर लेते हैं यहाँ पे, हमारे पास जो सेकंड टर्म जो हमें याद रखनी है, time duration will be maximum Compare to ions exchange, कि आयन एक्सचेंज के कंपेयर में यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा होगा। So R O R will be slow, इसलिए जो उसका रेट ऑफ रिएक्शन होगा वो क्या रहेगा भाई, यहाँ पे स्लो रहेगा, ठीक है। इसलिए इसका क्या होगा, देखो यहाँ पे कोई टाइम ड्यूरेशन लगा होगा, इनफाइनाइट टाइम पे रिएक्शन हुई होगी, वही हमें यहाँ पे क्या करना है, इसको हमें मेजर करना है, डिनोट करना है, और इसको हम आराम से हम क्या कर सकते हैं, इसको डिनोट और मेजर कर सकते हैं। इसलिए जो इसका रेट ऑफ रिएक्शन होगा, ठीक है, rate of reaction will be slow, यहाँ पे हमारा जो रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, वो स्लो हो जाएगा, और इस रिएक्शंस का हम आगे बहुत अच्छे से यूज करने वाले हैं, ठीक है, नोट कीजिए।